नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। जैसा कि कई वीडियो हम Asan Zindagi में हेल्थ से संबंधित दिए हैं, लोगों को बहुत फ़ायदा भी हुआ है, काफ़ी लोग उसको शेयर किए हैं, बहुत सारे लोग देखे भी हैं। उसी के संबंध में यानी अब जब भी मैं हेल्थ से संबंधित अगर कोई वीडियो देती हूँ तो पहले उसको मैं खुद आजमा लेती हूँ, उसके बाद आपको देती हूँ, क्योंकि हेल्थ से संबंधित वीडियो ऐसे ही नहीं देना चाहिए किससे आपको भी फ़ायदा हो। तो इस बार मैं आपको दे रही हूँ गठिया यानी जोड़ों का जो दर्द है वो सभी के अंदर पाया जा रहा है इस समय, खान पान की वजह से, दिनचर्या की वजह से, दिनचर्या गड़बड़ होने की वजह से, कम पानी पीने की वजह से, कई वजह से जोड़ों का दर्द। जोड़ों का दर्द यानी जो अपने शरीर में जहाँ जहाँ जोड़ है, जैसे कि एक कंधा भी जोड़ में आता है और हाथों का जोड़, एक कलाइयों का जोड़, कमर, अधिकतर जो घुटना है इसका जोड़ और जो नीचे पाँव का है नसी तन्ना, ये सब तमाम चीज़ों में जोड़ में जो दर्द है काफ़ी खान पान की वजह से हो रहा है। जैसे कि हम जो भोजन कर रहे हैं वो विटामिन डी और विटामिन बी से बिल्कुल अलग है, यानी उसमें विटामिन बी विटामिन डी शामिल नहीं होता, बहुत कम शामिल होता है। और जो हम बाहर का आटा यानी जो हम खरीद के आटा खाते हैं उसमें वो चीज़ें नहीं होती हैं जो होनी चाहिए। जैसे कि आप, मैं कई बार बताती भी हूँ, जैसे आप आटा जब गेहूँ जब पिसवाते हैं, गेहूँ ही मेन होता है रोटी में, लेकिन अभी जब ठंड आ गया है तो इसमें जैसे गांव के लोग बाजरी वगैरह खाते हैं, मक्का खाते हैं, वो सब चीज़ें खाते हैं, तो उनको घुटना में दर्द। हमारी तो दादी लोग तो नब्बे साल के होने के बाद भी सीढ़ी वगैरह चढ़ लेती थी, सब चीज़ें खा नहीं रहे हैं, बाजरी खा नहीं रहे हैं। तो जो सामान्य गेहूँ है उस गेहूँ में भी आप सोयाबीन, जो सोयाबीन का अनाज होता है जिससे तेल निकलता है, क्योंकि उसमें तेलीय पदार्थ होता है, तो सोयाबीन जैसे आपका पाँच किलो गेहूं है तो उसमें आप कम से कम एक किलो सोयाबीन, ये सब चीज़ें आप डाल कर गेहूं पिसवा के उसका आटा खाते हैं। विटामिन डी और बी से भरपूर पोषक तत्वों से संबंधित जो फल हैं, अनाज हैं, दूध से बनी चीज़ें हैं, ये सब खाते हैं तो आपको जोड़ों का दर्द या जो वात रोग या जो गैस से बनने वाला, गैस बनने से भी इन जगहों में दर्द होता है, तो लगता है कि जोड़ों का दर्द है, लेकिन ये कुछ समय में ठीक भी हो जाता है। लेकिन इन सब चीज़ों को खाने से आपको जो जोड़ों का दर्द है ये नहीं होगा। भरपूर आप पानी पीजिए, सुबह गुनगुना पानी पीजिए। खट्टी चीज़ें जिनको जोड़ों में दर्द हो, वो जो खट्टी चीज़ें खाने के आदी हैं, खट्टी चीज़ें खाने से जोड़ों का दर्द और बढ़ता है। जैसे अत्यधिक नींबू खाना, खटाई खाना, आम खाना, अचार खाना। तो अगर कोई आपको दवाई बताई भी जाएगी तो ये सब चीज़ों को खाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, आपके दर्द और बढ़ेंगे। तो ये सब चीज़ें खाना बंद कर दें।
जिनके जोड़ों में दर्द होता है। जैसे आपको मैं बताई कि रोटी ज़्यादा खाएं, ठंडा चावल ना खाएं, ठंडी चीज़ें ना खाएं। जैसे कि सब्जियों में बहुत सारी सब्जियां ऐसी हैं, जैसे आपको बताई ही हूँ, सरसों भाजी, पालक भाजी, लाल भाजी, मेथी भाजी, ये सब भाजियाँ खाएं। तो इसके अलावा मैं आपको एक और भी दवाई बता रही हूँ। जो दवाई आपको बताऊंगी मैं, ये धीरे धीरे आपको इस दर्द से छुटकारा दिला देगा। इसको तीन महीने तक यूज करना पड़ता है। तो ये दवाई का Fytika Flexi Move नाम से जाना जाता है। ये कोई ड्रग नहीं है, यानी कोई ऐसे कि आपको आदत नहीं पड़ेगी। ये एक सप्लीमेंट है कि आप इसको इस्तेमाल दो महीने तीन महीने तक करते हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप इसको इस्तेमाल करके देखें, आपको बहुत फ़ायदा होगा। जैसे मैं बहुत सारी चीज़ें बताई, बहुत सारे बूढ़े लोग पति पत्नी हैं तो ये सब चीज़ें नहीं कर पाते, वो इस गोली को लेकर अपने दर्द को, अपने कष्ट को दूर भगा सकते हैं। जो मैं ये टेबलेट का डिब्बा दिखाई हूँ, इसमें four in one formula include है, यानी मिला हुआ है। Glucosamine इसमें उपस्थित है। जोड़ों को फिर से भरने और पुनर्जीवित करने का काम करता है। फिर इसमें Rosehip powder, anti inflammatory फायदा बहुत अच्छा है, यह जोड़ों की परेशानियों को कम करता है। फिर इसमें मिला हुआ है Boswellia Serrata, इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, यह जोड़ों की सूजन को कम करता है। उसके अलावा इसमें सोडियम हयालूरोनेट भी मिलाया हुआ है। तो ये जो जोड़ों के बीच में जब बैठने उठने से घिसता है, इसका जो तरल पदार्थ होता है वो समाप्त हो जाता है, तो वो पैदा करता है। सावधानियां भी बता दे रही हूँ कि जो प्रेग्नेंट महिला हैं या जो बच्चे को दूध पिलाती हैं, उनको इसको इस्तेमाल नहीं करना है, या करना है तो डॉक्टर का सलाह भी ले लें, इसको दिखा दें कि ये हम खा सकते हैं कि नहीं। इसको सुबह शाम खाने के बाद लेना है एक गोली। इस प्रोडक्ट को आप खरीदिए, इसको हम भी इस्तेमाल किए हैं और आप इसको इस्तेमाल करके देखें कि आपको कितना फ़ायदा होता है इससे। जो मैं आपको दवाई या टेबलेट बताई हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया रहेगा पूरा पता, तो आप वहाँ से ऑनलाइन इसको मंगवा सकते हैं। आजकल तो सरल है, घर बैठे सभी चीज़ें मिल जाती हैं। आजकल कॉमन हो गया है जोड़ों में दर्द होना, काफ़ी तकलीफ़ होती है लोगों को। तो ये सब चीज़ें से बताई मैं आपको, ये सब चीज़ें तो खाए हैं। हरे पत्ते वाली सब्जियां जैसे सरसों की भाजी, पालक भाजी, ये सब जो भाजियाँ आती हैं, लाल भाजी, इन सबको खाइए, इनका जूस निकाल कर पीजिए, तो ये सब चीज़ें बहुत फ़ायदा करती हैं। इनके अलावा जैसे मैं इतना सब चीज़ें बताई, तो इतना से सब चीज़ें जैसे लोग नहीं कर पाते हैं जब, तो दवाइयों का सहारा लेते हैं। जो अंग्रेजी जो दवाइयाँ होती हैं वो तुरंत तो आपको आराम देती हैं, लेकिन आप जब उसको बंद कर देते हैं या उसका असर ख़त्म होने पर फिर दर्द होता है।
अंग्रेजी दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट भी होता है। कितनी अंग्रेजी दवाइयाँ आप खाएंगे, जैसे कि हम लोग क्या बोलते हैं, जो लहसुन जो होता है, लहसुन की कलियाँ आप देखोगे कि किसी किसी लहसुन में सिर्फ एक ही कली होती है, प्याज के जैसे छोटा सा। तो वो जो लहसुन होता है वो गठिया रोग में या जोड़ों के रोग में बहुत फ़ायदेमंद होता है। कहते हैं वो एक कली वाला यानी प्याज की तरह छोटा सा होता है, उसको सुबह खाने से अगर दो चार किलो लहसुन में एक आध मिलता है, उसको सुबह खा के खाली पेट पानी पीने से तमाम रोगें दर्द वगैरह ठीक होता है। और लहसुन को शुद्ध सरसों के तेल में उबाल के मालिश करने से भी दर्द ठीक होता है। मेथी, जो मेथी होता है उसको भिगा लें। भिगाने के बाद जो मेथी का पानी होता है सुबह खाली पेट पी लें। पीने के बाद थोड़ा सा दो चार मेथी चबा भी लें। मेथी से भी जो गैस वगैरह से दर्द होता है वो भी ठीक होता है। फिर मेथी को पीस लें, मिक्सर में अच्छे तरीके से पीस लें। पीसने के बाद उसको थोड़ा सा तिल के तेल में, क्यों जब आप जब भिगोगे मेथी को उसमें पानी का तत्व रहेगा। पीसने के बाद थोड़ा सा तिल के तेल में उसको गर्म करके और दर्द वाले जगह में लगाने से आपका दर्द ठीक होता है। ये बिना पैसे का, यानी मेथी में थोड़ा बहुत जो पैसा लगेगा बस वही, बाकी पैसा नहीं। तिल का तेल भी शुद्ध आप मंगा कर ऐसा भी करिए, हल्का गरम रहे तो उसको आप बांध के दर्द के जगह में और उसको सिकाई टाइप का हो जाता है। उसी तरीके से अत्यधिक ठंडी चीज़ें खाना, ठंडा पानी पीना, फ्रिज में रखा हुआ चीज़ खाना तुरंत, जो गठिया रोग होता है या जो जोड़ों का दर्द होता है इसमें काफ़ी नुकसान करता है, तो ये सब चीज़ें ना खाएं। अभी ठंड आ गया है तो ठंड में आप जैसे सेठौरा वगैरह बनाते हैं या जो अजवाइन वगैरह का लड्डू बनाते हैं, इसको खा के मलाई रहित यानी मलाई को निकाल के जो दूध पीते हैं हल्का गुनगुना, जो बूढ़े सयाने हैं उनके लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। क्या है कि पहले के लोग अपने भोजन में शुद्ध गाय का घी या भैंस का घी दाल में सब्जियों में डाल के खाते थे। सूखा नारियल, जैसे भोजन के बाद अब सूखा नारियल जब चबाते हैं तो एक पंथ दो काज नहीं, एक पंथ कई काज हो जाते हैं। यानी जो आपका जो मसूड़े में काफ़ी जब तकलीफ होती है, पायरिया होता है, तमाम ये चीज़ें समाप्त करने के बाद जो तेल होता है नारियल का, जब आप कच्चा नारियल खाते हैं तो वो जोड़ों के दर्द में जो घिसण होता है, वो सब चीज़ें तरल पदार्थ जो समाप्त हो जाते हैं वो भी पैदा होता है, यानी वहाँ उपस्थित होके वो चीज़ों को समाप्त करता है जिनके कारण आपके जोड़ों में दर्द होता है। तो घी भी खाएं, घी यानी शुद्ध घी घर का बना हुआ, उसमें मिलावटी होता है इसीलिए तो फ़ायदा नहीं करता। आप लोग बोलोगे खाने के लिए तो बोले, खाए भी फ़ायदा नहीं हुआ। शुरू से बच्चों को घी खिलाएं। ये जो तमाम चीज़ें कुरकुरे, चिप्स, ये सब चीज़ों खाने से तमाम बच्चों का जो और चीज़ें होती हैं वो भी कमज़ोर हो रही हैं। तो शुरू से बच्चों के खाने में रोटी, घी, बाजरी का रोटी और मक्का का रोटी, सरसों का साग जो शुरू से आप खिलाओगे तो उनकी आदत बनेगी और तमाम रोगों से वो बचे रहेंगे। जैसा कि मैं जोड़ों के दर्द के बारे में बता रही हूँ, सबका दिनचर्या के बारे में सभी को पता है। पहले क्या होता था, जब बच्चा पैदा होता था तो माताएं बहनें उसको सुबह की जो धूप होती है, सुबह की धूप में घर का बना उपटन से मालिश करती थी। तो बच्चा शुरू से ही यानी जन्म से ही वो विटामिन डी, विटामिन बी पाता रहता था, माताओं के संरक्षण में रहता था। आजकल ऐसा होता नहीं है, बच्चों को बस पाउडर लगाए अपना सुला दिए। सुबह का धूप, और बाकी लोग जो बड़े हैं, बूढ़े हैं, सयाने हैं, पहली बात तो सुबह उठते नहीं हैं, दूसरी बात उठे तो उनको देर में जब धूप लगे तो वो धूप फायदा नहीं करती, वो नुकसान करती है। तो सुबह उठना सीखें और सुबह उठने के बाद शुरू का धूप होती है वो पूरे शरीर में लगनी चाहिए, उससे तमाम चीज़ों का जो शरीर में विकार होते हैं वो दूर होते हैं। नाभि जो होता है, नाभि तंत्र, यहाँ पर सुबह की धूप लगनी चाहिए, इससे पूरे शरीर में ऊर्जा मिलती है, विटामिन डी मिलती है, तमाम रोगों से छुटकारा मिलता है। तो आप अपनी दिनचर्या को बदल के देखें, रोगों से आपको खुद ब खुद छुटकारा मिल जाएगा। तो आपको मैं आज बताई हूँ जोड़ों में दर्द होने का जो कारण है और निवारण है, कि कारण क्या है कि जो खान पान का दूरी हो गया है, जो सही चीज़ें से हम दूर हो गए हैं, दूध, दही, मक्खन, घी, इन सब चीज़ों से, और जो अपना भोजन है, जो भोजन का जो तत्व है, मक्का है, सरसों, तमाम चीज़ों से दूर हो गए हैं, जो गलत चीज़ें खा रहे हैं तो ये सब चीज़ों को बर्दाश्त भी करना पड़ रहा है। तो इसी तरह के वीडियो आगे भी मैं आपको हेल्थ से संबंधित, पूजा पाठ के संबंधित बताती रहती हूँ। Asan Zindagi चैनल में बहुत सारे वीडियो डले हैं, आप सर्च करके देखें, क्योंकि अभी सर्दियाँ भी हैं। तो एक काली खांसी या खांसी जिसको लगातार आता है उसके लिए मैं केला का भस्म बना के डाली हूँ, उसको भी देख लें। बहुत सारे हेल्थ से संबंधित, कमर दर्द के संबंधित बहुत सारे वीडियो डालें, सर्च करके देखें। Asan Zindagi चैनल सब्सक्राइब कर लें, हमारे साथ यूं ही बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।